Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम आपके साथ कुछ फैसिनेटिंग शेयर करने वाले हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ चैटबॉट्स, लैंग्वेज मॉडल्स ये इतने इंटेलिजेंट क्यों लगते हैं? ह्यूमन की लैंग्वेज को किस तरीके से समझ सकते हैं? वेल, आज की इस यूट्यूब वीडियो में बिहाइंड द सीन बात करेंगे और ये बताएंगे कि chat gpt किस तरीके से वर्क करता है। So let's get started. पहले चलिए chat gpt के बेसिक्स के बारे में बात करते हैं। GPT stands for generative pre trained transformer, जो सुनने में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग सकता है, बट don't worry, हम इसको स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। chat gpt एक एआई लैंग्वेज मॉडल है जो कि ओपन एआई ने क्रिएट किया है। ये बेस करता है ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर पर, जो कि हम सीखेंगे, पर वो इसको अलो करता है प्रोसेस करना और जनरेट करना टेक्स्ट को, जो कि इंसानों की तरह है। पर इसको जो और पावरफुल बनाता है वो है इसकी प्री ट्रेनिंग और फाइन ट्यूनिंग। तो सबसे पहले बात करते हैं प्री ट्रेनिंग की। प्री ट्रेनिंग के फेज़ में chat gpt को दिया जाता है बड़े अमाउंट में टेक्स्ट, जो कि बुक्स में से हो सकता है, आर्टिकल्स में से हो सकता है और इंटरनेट में से हो सकता है। वो इस पूरी डेटा में से सीखता है, पैटर्न्स को पिक करता है, ग्रामर रूल्स को पिक करता है और पूरे कॉन्टेक्स्ट को समझता है। Let's talk about the transformer magic. Transformer architecture जो है वो chat gpt की अंडरस्टैंडिंग के पीछे मैजिक की तरह काम करता है। जैसे कि वो ब्रेक करता है पूरे टेक्स्ट को स्मॉलर पार्ट्स में, जिसको टोकन्स कहा जाता है, और उन सारे स्मॉलर पार्ट्स को प्रोसेस किया जाता है पैरेलली, क्योंकि हमें उसको एफिशिएंट बनाना होता है। हम अगर कोई सेंटेंस देते हैं chat gpt को, तो वो एज अ सेंटेंस ही उसको प्रोसेस नहीं करता, वो वर्ड्स में उसको कन्वर्ट करता है स्मॉलर पार्ट्स में, फिर हर एक वर्ड के हिसाब से वो आंसर देता है, तभी वो ह्यूमन लाइक आंसर्स दे पाता है। फाइनली अब बात करते हैं फाइन ट्यूनिंग की। प्री ट्रेनिंग के बाद जो रियल मैजिक होता है वो है फाइन ट्यूनिंग के दौरान। chat gpt को ट्रेन किया जाता है जब किसी स्पेसिफिक टास्क पर, जैसे कि आंसर देना क्वेश्चंस का, कंप्लीट करना सेंटेंसेस को या असिस्टेंस को प्रोवाइड करना। तो उसमें सबसे कूलेस्ट थिंग जो होती है chat gpt की वो है उसकी एबिलिटी जो कॉन्टेक्स्ट को समझती है कि जो यूज़र हमें कोई बात कह रहा है, कोई सेंटेंस दे रहा है, तो उसका एक्चुअल कॉन्टेक्स्ट क्या है। chat gpt एनालाइज करता है ना सिर्फ करंट इनपुट को, बल्कि वो प्रीवियस कन्वर्सेशन को भी कंसीडर करता है। इससे क्या होता है कि नेचुरल फ्लो जो है वो मेंटेन रहता है chat के दौरान, और हमें ये लगता है कि हम किसी इंसान के साथ बात कर रहे हैं। अब थोड़ी सी लिमिटेशंस के बारे में बात करते हैं। जैसे कि chat gpt इम्प्रेसिव है, पर वो फिर भी परफेक्ट नहीं है। समटाइम्स ऐसा हो सकता है कि वो इनएक्यूरेट और इररेलेवेंट रिस्पॉन्सेज जनरेट करे, स्पेशली जब उसको ऐसी क्वेरीज दी जाए जो कि उसने पहले कभी प्रोसेस ना की हो या उसने पहले कभी उसको ट्रेन ना किया हो, पर वो कंटिन्यूसली लर्न कर रहा है और इम्प्रूव कर रहा है। ये था एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन कि chat gpt की दुनिया किस तरीके से है और वो कैसे काम करती है। If you want to learn more about tech, be sure to follow our channel. Don't forget to like, subscribe and hit the notification bell so you won't miss our upcoming videos. Thanks for watching.